दोस्तो स्वागत आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल कृष्णा फैंटेसी में अंडाजम बात करेंगे इंग्लिश T20 ब्लास्ट मैच के बारे में जो कि यहां से खिला जाएगा यौर के शायर वसब वर के बीच दोस्तो यह मैच आपके इंवेस्टमिंट के लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ड्रम प्लेयर होने वाले जिनका सेलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे कौन से वो प्लेयर होने वाले साथ ही साथ में कौन सा बैशनल का बेटिंग करेगा कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा तो वीडियो को एंटेक जरूर देखिएगा दोस्तो अगर बात करें हमारे टेलिग्राम चनल के बारे में हमारे टेलिग्राम चनल का नाम है केशना फैंटेसी आप देख सकते हो दोस्तो इस मैच की जो फाइनल टीम है वह आप सभी को हमारे टेलिग्राम चनल पे मिल जाएगी अगर मैं आपको recent matches का result भी बता हूँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर matches में आपके किलिन सुई पिकरा है इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलिग्राम से जुड़ना आपके लिए काफी जादा important हो जाता है दोस्तों आप देख सकते हो हैं अगर आपको इसी वीडियो के नीचे comment box में दिस्किशन बॉक्स में दिया वाए तो जल्दी से आईए link पे किलिक करिए और चोईस 11 एप को डाउनलोड करके रईश्टर कर लिजिए अगर आप लॉस में चल दे हो तो फिरी में 20,000 विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो अगर आप अलड़ी profit में हो तो फिरी में 20,000 विन करके और भी जादा profit बना सकते हो लेकिन सबसे पहले आपको चोईस 11 एप को डाउनलोड करके रईश्टर कर लेना है लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया वाए और डिस्क्रिशन बॉक्स में दिया वाए जल्दी से आई लिंक पे किलिक करिए और चोईस 11 एप को डाउनलोड करके रईश्टर कर लेजिए डाउनलोड करने के बार अपना मोबाइल नमबर और इमेल एडरस जरूर वेरिफाय कर लेजिएगा दोस्तो अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी fantasy की टीम की तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेर्ट से जो भी भाई नए हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए तो यहरे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा दोस्तो आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डीटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ तो एक छोटा सपूर्ट आप कर सकते हो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके उमीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा बात करें अगर हमारी Fantasy की टीम की तो सबसे पहले आपको जोनान्थन का ओप्शन है विकेट कीपर में जो कि आपको नमबर 5 पे बैटिंग करते वे नच राएंगे प्लस विकेट की पर है तो कैचेस वगरा पकड़ की दे देंगे लास्ट वन में 0 रन इन्होंने करे थे उससे पहले अगर मैं बात करूं 39 रन इन्होंने करे थे वही अगर यहांसे बैटिंग कोक्स के बारे में बात करे इनका बैटिंग ओडर नमबर 7 पे रने वाला है लास्ट वन में इन्होंने 2 रन करे उससे पहले 46 रन करे फिर इन्होंने 28 रन करे दोस्तों और 26 रन उससे पहले करे थे अब देखिए दोस्तों दोनों का ही बैटिंग ओंडर काफी नीचे रहता है मैं आपको सज़ेश्ट करूँगा जिसकी टीम पहले बैटिंग करें आप उसको अपनी टीम में रख सकते अगर यहां से यॉर्केशार पहले बैटिंग करें तो मैं जोरान्थन को रख लूँगा बट फिलाल के लिए यहां से बैंकोक्स को लेके चल रहा हूँ बैटिंग में अगर मैं बात करूँ एडम लिट का आपके पास ओप्षिन ने ओपन करते वे आपको नजर आने वाले दीसन के बारे में अगर मैं बात करूँ थोड़ा सा फॉर्म इतना अच्छा नहीं चल रहा है वैसे लाश्र ने कर आप Chief के बारे में बात करूँ पांच रन नों करेख उस्सें पहले 31s नं करे ते तो पर्फॉर्मेस राय अच्छा 95 भी करेते ओ 26 रन भी करे थे तो काफी अच्छा पर्फोर्मेंस रहा इंपोरेंट हो जाते है इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ एडम होस के बारे में बात करें मिडल ओर्डर के एक भैतरीन यहां से जो एक प्लेयर है जो हमेशा रन करके देते लास में 42 सन इनोंने करें उससे पहले 3 रन करें दोस्तों फिर इनोंने 51 रन करें उससे पहले 13 रन करें और 44 सन करें इंपोर्डेंट हो जाते है इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ जैक हैंस के बारे में बात करें वन डाउन नमबर 3 पे खेलते हुए नजर आएंगे लास में गुन्य सन इनोंने करें उससे पहले 26 सन करें फिर इनोंने 42 सन करें दोस्तों 17 रन करें और 32 सन करें आप चाहो टू ट्राइ कर सकते हो मैंने डेविड मलान को रख लिया यहांसे डेविड मलान को नहीं यहांसे एडम होस को रख लिया यहांसे रहाँ मैं में मसूर के बारे में बात करें नमबर 4 आपको बेटिंक करते हुए नजर आएंगे रीशन के बारे में अगर मैं बात करूँ 23 सन करें उससे पहले 15 run करे, फिर 34 run करे और 6 run करे दोस्तो बागी कोई मुझे इतने खास option लग नहीं थे फिलाल 2 मेरे आसे जोई bats में देने वाले ओल राउंडर के बारे में बात करे दोस्तो ओलिवेरा का आपके पास option है open करते विए नज़ आएंगे टीम के captain है, recent में 17 run करे उससे पहले 38 run करे थे फिर इनोने 44 run करे फिर 4 run करे, वो 2 run करे last 5 matches में balling करवाईए और 8 wicket भी निकाले, batting balling आपको करके देते इसलिए captain की भी एक अच्छी choice हो जाती है फिलाल में इनको लेके चल रहू डेविड वीजे भाई जिनके बारे में आप सोच नहीं सकते मतलब यह ऐसा performance कर देते क्योंकि age इतनी ज़्यादा है इनकी वैसे और हमेशे हर match में surprise करते last one में भी 50 run की एक शांदार पारी खेली थी 32 के इंदों में batting order के बारे में अगर मैं बात करूँ दोस्तों तकरीबन नमबर 8 पे इनका भैटी order रहने वाला है आप देख सकते हो उस नमबर 8 पे आके भी last one में 50 run करे उसे पहले 30 run करे फिर 2 run करे 11 run करे और 28 run करे last five matches के बारे में अगर मैं बात करूँ तो 5 wicket भी इनोंने निकाल रखे दोस्तों important हो जाते है फिलाल में लेके चल रहा हूँ महीं brassville आपको open करते विनर जाएंगे last one में 11 run करे उससे पहले 1 run इनोंने करे फिर 5 run करे थे दोस्तों 4 run उससे पहले करे और 3 run करे last five matches में 5 wicket इनोंने निकाले average performance रहा है important हो जाते है एक wicket निकाले और फिर 0 wicket big bash league में भी आपने देखा होगा जो ऑस्टेलिया में हुटा है खेलते वे अच्छा performance रहा है फिलाल में लेके चल रहा हूँ center last match के हमारे hero जिनको last win में काफी कम लोगों ने ले रखाता है और हमने लिया और इन्होंने performance भी करा दोस्टो और one sided win भी करवाया number 5 betting करेंगे last win में 57 run करें उससे पहले 33 sun करें फिर 6 run करें वही last अगर मैं 4 matches के बारे में अगर मैं बात करूँ bowling से 3 wicket भी निकाले दोस्टो तो betting plus bowling दोनों करके दे सकते हैं इसले मैं इनको लेके चल रहा हूँ रैवेस आपके पास एक और option हो जाते जिनको आप रख सकते हो number 4 betting करेंगे sorry number 4 नहीं number 6 आपको नज़राने वाले last match के बारे में बात करूँ 10 run निनोंने करे उससे पहले 24 run निनोंने करे फिर 9 run करे और 14 run करे last match इसके बारे में बात करूँ 2 wicket निकाले लेकिन इससे अच्छा कर सकते और खासकर योड के शहर पहले बैटिंग करती है तो ये बैटिंग में भी योगदान दे सकते और फिर 1-2 wicket ले गए तो काम हो जाएगा फिलाल में लेके चल रहा हूँ छह मेरे यहां से all-rounder रहने वाले है balling के बारे में अगर में बात करूँ Pat Brown का आपके पास option होने वाला है जो लगातार wicket निकालते वे आ रहे है last match के बारे में बात करूँ 2 wicket निकाले उससे पहले 1 wicket निकाले फिर इनोने 4 wicket निकाले दोस्तो 3 wicket निकाले और 3 wicket निकाले तो आप देख सकते है क्या शांदार form में चल रहे है वही अगर यहां से Mike के बारे में बात करें इनका भी performance अच्छा रहा है last match के बारे में बात करूँ 2 wicket निकाले उससे पहले 3 wicket निकाले फिर 2 wicket निकाले दोस्तो 1 wicket निकाला और 1 wicket निकाला यह भी important हो सकते आपके लिए वही किसी और के बारे में अगर मैं बात करूँ Dom Bess का आपके पास option है इनके ओवर कर सकते है last 5 matches में इनोंने 3 wicket निकाले फिंच के बारे में अगर मैं बात करूँ last 5 matches के बारे में तो इनोंने 2 wicket निकाले वहीं किसी और के बारे में अगर मैं यहां से बात करूँ तो जफर चोहान का आपके पास option है recent last 5 matches में 3 wicket in onay निकाले वहीं किसी और के बारे में बात करें pennington के बारे में दोस्तों इनको try कर सकते हूँ last 5 matches के बारे में अगर मैं बात करूँ तो पाँच विकेट इनोंने निकाले फिलाल के लिए अगर मैं बात करूँ यहां से दोस्तो तो पैट ब्राउन और माइक को अपने टीम में लेके चल रहा हूँ दो मेरे बॉलर हैने वाले कैप्टन वोईस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ डेविड मलान का आपके पास एक अच्छा उप्शन होने वाला है ओलिवर का आप कर सकते हो दोस्तो मही किसी और के साथ अगर आप जाना चाते इस मैच में तो सेंट ने देखो और अच्छा उप्शन हो जाते फिलाल कैप्टन मेरे ओलिवर हा रहेंगे वॉइस केप्टन मेरे यहां से मलान रहने वाले टीम के प्रिविव के बारे में बात करें फिलाली अमारी टीम का प्रिविव आप देख सकते हैं आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस जोईन कर सकते हैं फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी लिंक इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया वाए और डिस्किशन बॉक्स में दिया वाए जल्दी से आई ये लिंक पे किलिक करिए और टेलीग्राम चैनल को जोईन कर दीजिए दोस्तों अगर आपको 20,000 रुपे की 10,000 रुपे की फिरी एंटी चीए तो आपको कुछ भी करने की जरुवत नहीं है आप में से काफी भाईयों को पता होगा कि अगर आप चोईस 11 एप को फर्स्ट ताइम डाउनलोड करके रेइश्टर करते हो तो चोईस 11 एप आपको 20,000 रुपे की फिरी एंटी देता है स्मॉर्ली हेट टो एड में तो बस आपको चोईस 11 एप को डाउनलोड करके रेइश्टर कर लेना है लिंक इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया वह है और डिस्किशन बॉक्स में बना सकति हो सबसे पहले को डाउनलोड करके रेइश्टर कर लेना है लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया वह है जलदी से आई लिंक पे किलिक करेंए और चोईस 11 एप को मोबाइल नमबर जरूर वेरिफाय कर लेजिएगा चलिए दूस्तों मिलते हैं मेश टैम टेलिग्राम चैनल पर टेलिग्राम से जुड़ी आईगा और मेश टैम एक्टिव रहिएगा